अगर आप सही खाएँ और अपने शरीर के साथ कुछ चीज़ें करें, आप अपनी नींद की ज़रूरत कम कर सकते हैं। अब मैं थोड़ा आलसी हो गया हूँ और अब मैं लगभग साढ़े चार घंटे सो रहा हूँ।
हमें किस तरह का खाना खाना चाहिए ताकि हमारा जीवन अपनी पूरी क्षमता तक पहुँच जाए, खासकर कॉलेज या स्कूल जाने वाले छात्र के लिए?
तो भोजन कैसा होना चाहिए, हमें ये समझना चाहिए। भोजन कोई धर्म नहीं है, भोजन कोई संस्कृति नहीं है, भोजन बस इस मशीन के लिए ईंधन है। हाँ, स्वाद को लेकर सांस्कृतिक पहलू हो सकते हैं। समय के साथ भोजन पर धार्मिक रंगत भी चढ़ सकती है, लेकिन मूल रूप से भोजन इस शरीर के लिए ईंधन है। तो किस तरह के भोजन से ये अपने अंदर कम से कम संघर्ष से काम करेगा और ज़्यादा से ज़्यादा असरदार होगा। तो मान लीजिए आपने पेट्रोल कार खरीदी और उसमें डीजल भर दिया, ये फिर भी थोड़ा बहुत चल लेगी, लेकिन अपने बेहतरीन स्तर पर नहीं चलेगी। इसी तरह आप तरह तरह का खाना खा सकते हैं और फिर भी शरीर किसी तरह चलता है। लेकिन जिन संप्रदायों ने सावधानी से खाना खाया है, आप साफ तौर पर उनके काम करने के तरीके, बुद्धि के स्तर वगैरह में एक स्पष्ट अंतर देख सकते हैं। तो भारत में हमने अलग-अलग लोगों के लिए भोजन अलग-अलग तरह से तय किया। अगर आप मेहनत का काम करते हैं तो आप एक तरह से खाते हैं, क्योंकि आपको शारीरिक मजबूती चाहिए। अगर आप किसी तरह का व्यापार और दूसरे किस्म की गतिविधियाँ कर रहे हैं तो आप अलग खाना खाते हैं। अगर आप सैनिक हैं तो आपका भोजन अलग होता है। और अगर आप पढ़ाई, आध्यात्मिक प्रक्रिया और जीवन के सूक्ष्म पहलुओं में हैं तो आप अलग खाना खाते हैं। अगर आप पढ़ रहे हैं तो किसी चीज पर फोकस रहना सबसे बड़ी चुनौती होती है। वो कोर्स की बेकार किताब, मुझे माफ करें,
The wonderful textbook
वो शानदार किताब जो लिखी गई है वो औसत बुद्धि वालों के लिए लिखी गई है। ये सबके समझ पाने के लिए है। ये बहुत बुद्धिमान छात्रों के लिए नहीं लिखी गई है। ये एक आम नुस्खे के रूप में लिखी गई है जो हर कोई समझ जाए। लेकिन कोर्स की उसी किताब को पढ़ना बहुत सारे लोगों के लिए कितनी मेहनत का काम है। उसे समझने के लिए उन्हें दस बार पढ़ना पड़ता है। लेकिन आप बिस्तर में लेटकर एक प्रेम कहानी पढ़ते हैं, आपको हर शब्द याद रहता है। हाँ या ना? कैसे? तो आप में यादाश्त की कमी नहीं है, आप में फोकस की कमी नहीं है, बस इतना है कि कोर्स की किताब और आप में तालमेल नहीं हो पा रहा है।
working.
तो आपको एक ऊँचे स्तर के फोकस, एक ऊँचे स्तर की भागीदारी की जरूरत है। और एक छात्र के लिए एक दूसरा बड़ा दुश्मन यह है कि ये किताब नींद की गोली का काम करती है। जैसे ही आप इसे खोलते हैं, सिनेमा जाते हैं तो आप दो बजे तक जगे रहते हैं, नौ बजे किताब खोलते, उसी समय आप लुढ़क जाते हैं। तो नींद दूसरी बड़ी दुश्मन है। तो आप किस तरह का खाना खाएँ ताकि शरीर में जड़ता न रहे? योगिक पद्धति में इसे हम ऐसे देखते हैं। तमस, रजस और सत्व की बात करते हैं। तमस का मतलब है जड़ता, रजस का मतलब है गतिविधियाँ, लेकिन कोई संतुलन नहीं। सत्व का मतलब है पूरी तरह से संतुलित ऊर्जा। जब आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आपको एक बहुत संतुलित किस्म की ऊर्जा चाहिए, क्योंकि आपको एक ऐसी चीज पर ध्यान केंद्रित करना होता है जिसमें आपकी स्वाभाविक रुचि नहीं है। ये कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके साथ आपकी केमिस्ट्री मेल खाती हो। अगर आपकी केमिस्ट्री तालमेल में है तो आप हमेशा उस चीज पर फोकस करते हैं, है ना? यहाँ रुचि नहीं है, लेकिन आपको उस पर फोकस करना पड़ता है। इसके लिए आपको संतुलन और एक स्थिर मन चाहिए। इसके लिए आपको एक खास तरह से खाने की जरूरत है। सरलता से कहें तो भोजन आपके शरीर में आहार नली से गुजरता है। आपके मुँह से मल द्वार तक एक पाइप है। पाचन प्रक्रिया के अलग-अलग चरणों से होता हुआ ये उससे गुजरता है। आप में से कई लोग बायोलॉजी पढ़ते हैं, हाँ? ये आहार नली से जाता है। अब शुरुआत होती है होठों से। यहाँ अगर आप सारे शाकाहारी और मांसाहारी जीवों पर गौर करें, अगर आप पशु जगत को देखें तो शाकाहारी जानवर और मांसाहारी जानवर, ये दुनिया में जानवरों के दो मुख्य विभाजन हैं। एक वनस्पतियाँ खाते हैं, दूसरे मांस खाते हैं। अगर आप आहार नली की बनावट देखें तो शाकाहारी और मांसाहारी जीवों में एक स्पष्ट अंतर है। इंसानी सिस्टम में हर चीज संकेत करती है कि आप स्वाभाविक रूप से शाकाहारी हैं, लेकिन जिंदा रहने के लिए हम मांसाहारी हो गए थे। अगर आप जबड़ों के चलाने के तरीके को देखें, सारे मांसाहारी जीव सिर्फ काटने की क्रिया करते हैं, जबकि शाकाहारी काटने और चबाने की क्रिया करते हैं। तो उनमें दाढ़ें होती हैं, लेकिन मांसाहारी जीव में फैली हुई दाढ़ें नहीं होती, उनमें बस छेनी जैसे और नुकीले दांत होते हैं, वे सभी काटने के दांतों जैसे लगते हैं। तो वे बस यही करते हैं, सारे शाकाहारी अच्छे से चबाकर खाते हैं। आपके पास कौन से दांत हैं? दोनों। तो आपको खाना चबाकर खाना चाहिए। आपको अपना खाना इसलिए चबाना चाहिए क्योंकि आपकी लार में एंजाइम होते हैं। अगर आप थोड़ा सा कच्चा चावल लेकर अपने मुँह में एक मिनट रखें, आप देखेंगे कि यही मीठा हो जाता है, क्योंकि यहीं कार्बोहाइड्रेट शुगर में बदल रहा है, मुँह में ही।
तो अगर आप ढंग से खाते हैं, तब हम कहते हैं कि आपके पाचन का 30 से 50 फीसदी पाचन आपके मुँह में ही हो जाना चाहिए। तो पाचन तंत्र का ये हिस्सा आधे या आंशिक रूप से पचे खाने की उम्मीद कर रहा है, लेकिन अभी जैसे हम खा रहे हैं, अधिकतर हम न सिर्फ़ बिना पचा खाना, बल्कि आंशिक रूप से नष्ट खाना डाल रहे हैं। तो उसी मात्रा में ऊर्जा प्राप्त करने के लिए आपको भोजन की जो मात्रा चाहिए, वो बढ़ गई है। उतनी ऊर्जा पैदा करने के लिए जितना आपको खाना चाहिए, आप उससे बहुत ज़्यादा खाना खा रहे हैं। इसकी वजह से शरीर में जड़ता आ गई है, क्योंकि इससे, उससे कहीं ज़्यादा भोजन को प्रोसेस करना पड़ रहा है, इसलिए जड़ता है। एक बार जब जड़ता आती है तो आपकी नींद का कोटा बढ़ जाता है। आप कितने घंटे सोते हैं? हेलो? आठ घंटे। आप आम सलाह के मुताबिक चल रहे हैं। हम्म? देखिए, ऐसा नहीं है कि आपको ज़बरदस्ती जागते रहना चाहिए, बात ये नहीं है। लेकिन अगर आप सही खाएँ और अपने शरीर के साथ कुछ चीज़ें करें तो आप देखेंगे कि तीन से चार हफ्तों में आप अपनी नींद की ज़रूरत दो से तीन घंटे बड़ी आसानी से कम कर सकते हैं। डेढ़ से तीन घंटे आप बड़ी आसानी से कम कर सकते हैं अगर आप सचेतन होकर खाएँ
And just learn to sit properly.
और बस ठीक से बैठना सीख लें। आपको पता है, बस बैठने की मुद्रा, आपके शरीर के ज्यामिति और सिस्टम में क्या जा रहा है, अगर आप बस इन दो चीजों को संभाल लें तो आप देखेंगे कि आपकी नींद का कोटा कैसे कम हो जाएगा। बस आपकी जानकारी के लिए 25 सालों से ज्यादातर मैंने औसतन ढाई घंटे की नींद ली है। अब मैं थोड़ा आलसी हो गया हूँ और अब मैं लगभग साढ़े चार घंटे सो रहा हूँ, लेकिन हफ्ते के सातों दिन, ठीक है, तीन सौ पैंसठ दिन में बस ऑन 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 हूँ लगभग हर दिन। मेरी बेटी ने एक महीने से फोन नहीं किया था। मैंने पूछा तुम्हारे साथ समस्या क्या है, तुम फोन क्यों नहीं करती? उसने कहा हर छह घंटे में आप एक नए शहर में होते हैं, मुझे क्या करना चाहिए? मैंने कहा ओके, ये वाकई सच है। कभी-कभी एक दिन में हम तीन शहरों में होते हैं, तो ये नॉन स्टॉप गतिविधि है। और आज मेरे पास कई लोगों ने ऐसा करना सीख लिया है। मेरे आसपास सौ से डेढ़ सौ लोगों की दिनचर्या इसी तरह है, बस औसतन चार घंटे के नींद, हफ्ते के सातों दिन वे बस ऑन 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 हर समय ऑन रहते हैं। और वे चिढ़े नहीं रहते, वे परेशान नहीं रहते, वे प्रसन्न रहते हैं, वे शानदार लोग हैं। ऐसा इसलिए है, इसके कई पहलू हैं, लेकिन एक महत्वपूर्ण पहलू है भोजन। आप कैसे खाते हैं, सिर्फ यही नहीं कि आप क्या खाते हैं, ये भी महत्वपूर्ण है कि आप कैसे खाते हैं, क्योंकि भोजन एक जीवित पदार्थ है। आप सब लड़कियाँ एक आसान चीजें ये कर सकती हैं। अलग-अलग स्वास्थ्य के मुद्दे हैं, जड़ता और फोकस का मुद्दा है, आप अपने भोजन का 40 से 50 फ़ीसदी हिस्सा कच्चे भोजन के रूप में लें, यानी ये जीवित हो, इसे जीवित कोशिका होनी चाहिए। ये सब्ज़ी हो सकती है, फल, मूंगफली, अंकुरित चना हो सकता है। आपके द्वारा खाए जाने वाले भोजन में कम से कम 40 से 50 फ़ीसदी को जीवित होना चाहिए। आप मुर्दा भोजन खाते हैं और आप जीना चाहते हैं, ऐसा करना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि अब आपको मुर्दे को जगाना है। लेकिन अगर आप जीवित खाना खाते हैं तो आप देखेंगे आपकी मानसिक अवस्था, आपका फोकस और आपकी नींद का कोटा, और सबसे बढ़कर बस जगे रहना ही काफ़ी नहीं है, आपको सजग रहना होता है, है ना? आप कितने सजग हैं, कितने केंद्रित हैं, उसी हद तक इस दुनिया में हर चीज आपको लाभ पहुंचाती है, है कि नहीं? आपके फोकस का स्तर ही तय करेगा कि दुनिया आपके लिए फायदेमंद है या नहीं, है ना? और जीवन का एक और पहलू, भोजन का एक और पहलू, जब आप कुछ खाएँ तो उसका जेनेटिक कोड सरल होना चाहिए, मतलब उसका सॉफ्टवेयर बहुत सरल होना चाहिए। सब्जियाँ, फल, मूंगफली, अंकुरित चीजें, वे बहुत सरल हैं। ज्यादा जटिल का मतलब है जानवरों के मांस का कोड बहुत ज्यादा जटिल होता है। मान लीजिए आप एक जानवर खाते हैं जिसमें कुछ मात्रा में भावनाएँ और खुद का जीवन होता है। तो हम इस बारे में बात कर रहे थे, आपका शरीर बस याददाश्त का ढेर है, जिसका मतलब है ये एक तरह का सॉफ्टवेयर है, है ना? ये सबसे जटिल सॉफ्टवेयर है। इंसानी सॉफ्टवेयर धरती पर सारे जीवों में सबसे ज्यादा जटिल सॉफ्टवेयर है। तो अगर आप एक जानवर खाते हैं, खासकर अगर आप एक स्तनधारी को खाते हैं, तो उसकी जटिलता वैसी ही होती है। शायद ये इंसान जितनी जटिल ना हो, लेकिन उसी तरह की जटिलता, क्योंकि उसमें उसके अपने विचार और भावनाएँ हैं। अब उस कोड को तोड़ने और अपने सिस्टम के साथ जोड़ लेने में आप पूरी तरह से सफल नहीं होते। तो ये आपके भीतर कुछ खास गुणों के लक्षण छोड़ देगा। आप उस कोड को तोड़कर अपना हिस्सा नहीं बना सकते, क्योंकि ये अलग और जटिल कोड है। अगर आप पत्तियाँ, सब्जी, फल, मूंगफली या अंकुरित चीजें खाते हैं, ये काफी आसान है। अगर आपको मांसाहारी भोजन खाना ही पड़े तो आपको वो खाना चाहिए जो आपके कोड से सबसे दूर है। तो आमतौर पर मछली और पानी के जीव आपसे सबसे दूर हैं। तो अगर आपको मांसाहारी भोजन खाना ही पड़े तो खाने के लिए सबसे अच्छी चीज है, आप समुद्र तट पर हैं, तो खाने के लिए मछली सबसे अच्छी चीज होगी।